हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Chhaya Mishra blog two M पर। गाइस चलिए देख लेते हैं आज की ट्रिक एंड ट्रिक्स। अगर हमारी ट्रिक एंड ट्रिक्स आपको पसंद आए, हमारी वीडियो जरा से भी पसंद आए तो please like, subscribe and share करिएगा। चलिए देख लेते हैं वीडियो।
तो ये देख सकते हैं गाइस, आज हम लेकर आए अपनी गैस चॉपर की तरह ही बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो है, खासतौर से हाउस वाइफ के लिए। तो ये देख सकते हैं हमारी गैस है, ठीक है। गैस क्या है, एक बर्नर तो बहुत अच्छे से जल रहा है, लेकिन एक बर्नर ने वर्क करना बंद कर दिया। देखिए जलाने के बाद कितना भी हम घटा बढ़ा लें, लेकिन नहीं, वो धीमा ही जलता है। तो इसको हम सही करेंगे आज आपके सामने ही। देखिए बिल्कुल जो, जो लोग चॉपर सही करना चाह जानते हैं तो वो जाहिर सी बात है गैस को भी सही करना ज़रूर चाहेंगे। क्यों? क्योंकि गैस तो बड़ी चीज़ है और चॉपर छोटी सौ पचास रुपए की चीज़ को भी वो लोग चॉपर को सही करना चाहते हैं। तो ये भी गैस भी चाहेंगे जिससे कि थोड़ा सा बजट हो। और ये छोटे मोटे काम हैं, हम अपने घर में ही कर लें तो ज़्यादा अच्छा है, क्यों बाहर मार्केट जाना, पैसे बर्बाद करना, वेस्ट करना। तो चलिए दिखाते हैं आपको सही करके। तो देखिए पलट कर रख लिया है। ये छोटा बर्नर है जो कि हमारा अच्छे से वर्क नहीं कर रहा था, उसको हम ओपन कर लेंगे। देखिए सिंपल सा, देखिए अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया ना तो सच बता रहे हैं कि आप अपना घर, अपने घर की कोई भी गैस हो बहुत आसानी से सही करके फिट कर देंगे, आपको मार्केट जाने की जरूरत नहीं है। तो देख सकते हैं ये जो बर्नर होता है इसके अंदर काफ़ी कुछ, जैसे दूध चाय वगैरह बॉयल हो जाती है, सब्जी वगैरह बॉयल हो जाती है, तो उसके अंदर चला जाता है पानी वगैरह, तो काफ़ी गंदगी जमा हो जाती है। तो उसको हम क्या करेंगे अभी दिखाएंगे आपको कितनी सारी गंदगी जमा हुई है, आप देख सकते हैं। तो देखिए ये छोटे छोटे काम है मगर आपके पैसे बहुत बचाएंगे और आपके घर में तारीफ भी होगी कि हमारी बहू इतनी अच्छी है कि वो घर में ही सुधार लेती चीज़ें, क्योंकि हमें ये तारीफें मिलती हैं तो इसलिए हम सोचते हैं कि क्यों ना हम आपको भी सिखाएं या आपको भी बताएं जिससे कि आपको भी तारीफ मिले। तो प्लीज़ एक बात और हम बोलेंगे, जैसे आप लोगों ने चॉपर के लिए बहुत प्यारा सा प्यारा प्यार दिया था, बहुत ज़्यादा प्यारे प्यारे कमेंट किए थे, उसी तरह से प्लीज़ अगर ये वीडियो पसंद आए तो आप कमेंट जरूर करिएगा अगर आपको जरा सा भी फ़ायदा हो। तो देख सकते हैं हमारे एक चूल्हे के बर्नल से कितना सारा कचरा निकला हुआ है। तो देखिए अब बताइए, इतना सारा कचरा निकलने के बावजूद अगर गैस धीमी जलती है तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो देखिए देखिए अगर आप इतना सारा करने के बाद सेट करके देखते हैं बर्नर, अगर आपका जलने लगता है सही तब तो कोई बात नहीं, तब तो ये सब खोलना नहीं पड़ेगा। मगर अगर वो चीज़ें करने के बाद भी आपकी गैस धीमी जलती है तो हम इसे भी खोलेंगे। तो देखिए ये जो नॉट लगी होती है आगे की, उसको हटा लेंगे और इसमें जो बोल्ट लगे होते हैं वो भी हम खोल लेंगे। तो ये सारे सिंपल से खोल लें। देखिए एक भी चीज़ ध्यान रखिएगा, एक भी चीज़ आप खोलते हैं तो आप इधर उधर कोई भी बोल्ट, कोई भी स्क्रू इधर उधर मत डालिएगा, सही से रखिएगा, जिससे कि आप आगे सेट करें जब गैस को तो आराम से कर सके। तो देखिए ये बोल्ट निकल गए हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर एक छोटा सा नॉब लगा होता है, हम लास्ट में अभी, अभी दिखाएंगे इसको।
उसको ओपन करना। देखिए कोशिश तो करी थी पास से दिखाएं, मगर दिखा नहीं पा रहे थे क्योंकि थोड़ा सा रोशनी और थोड़ा सा दिक्कत है। यहाँ पर ये देख सकते हैं, यहाँ पर बहुत छोटा सा स्क्रू है, मगर उस स्क्रू का बहुत बड़ा काम है। अगर वो स्क्रू खो गया ना तो दिक्कत हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से करते हुए दबाते हुए दोनों तरफ से, ये देखिए ये और ये पीछे का इस तरह से दबाते हुए खोल लेंगे। आप ये देख सकते हैं यहाँ पर। तो अभी हम आपको स्क्रू दिखाएंगे। ये देखिए ये छोटा सा स्क्रू है, ये अगर खो गया ना आपका तो आपकी गैस बिगड़ जाएगी, इसलिए सारा का सारा सामान इसका सही से रखना है। तो देखिए एक पानी ले लेना है एक बर्तन में, डिटर्जेंट पाउडर डाल देना है और डाल देना है बेकिंग सोडा, जिसकी वजह से क्या होगा ना, हमारे जितने भी बोल्ट वगैरह हैं सारे के सारे इसमें डिप कर देने हैं, डुबो देने हैं। देखिए स्पून से हम, सॉरी नाइफ था उसी से हमने हिला दिया और ये सारी चीज़ें हम डाल देंगे, ये स्प्रिंग वगैरह सारी कुछ। देखिए ये स्प्रिंग की वजह से ही हमारी गैस ऑन और ऑफ होती है, इसलिए कोई भी चीज़ें आप खोलते हैं तो उसको इधर उधर मत करिएगा, सारा कुछ इसमें डालिएगा जिससे कि साफ हो जाए। तो देखिए इस तरह से नाइफ को अंदर डालेंगे इस होल के अंदर, इसमें भी एक बोल्ट जैसा निकल आएगा, उसको भी निकाल कर हम साफ करेंगे। ये देखिए, ये देख सकते हैं, इसी से गैस हमारी निकलती है। एक चीज और ध्यान रखिएगा, दोनों गैसों का ये एक साथ मत खोलिएगा, एक एक गैस खोलिएगा, क्योंकि आप जान नहीं पाएंगे, क्योंकि बड़ी गैस का होल बड़ा होता है उसमें ज़्यादा गैस निकलती है, छोटी गैस का होल छोटा होता है उसमें छोटा थोड़ी गैस निकलती है। अगर आप गड़बड़ी भी कर देंगे, जरा सा भी ऊपर नीचे कर देंगे ना तो दिक्कत हो जाएगी। इसलिए आप एक स्विच खोलिए, उसको फिट कर लीजिए, फिर दूसरा स्विच खोलिए। तो ये देख सकते हैं इस तरह से हम पहले इसको साफ कर लेंगे अच्छे से, क्योंकि जब खुला है तो इसको अच्छे से साफ कर लें। अगर आप मैकेनिक को मैकेनिक को देते हैं अगर बनाने के लिए तो वो क्या करेगा ना कि आपका ठीक करके दे देगा, मगर वो इस तरह से सफाई नहीं करेगा, तो कोई फायदा नहीं होगा। वो दो दिन बाद फिर से वो उसी तरह से चोक हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जैसे जब उसमें से गंदगी हटेगी ही नहीं तो जाहिर सी बात है थोड़ा सा पानी पड़ेगा, वो गंदगी फिर से फूलेगी और फिर से चोक हो जाएगा। इस वजह से इसकी सफाई करना बहुत ज़रूरी है। जब हम काम कर ही रहे हैं तो प्रॉपर ढंग से करें। तो ये देख सकते हैं, ये देखिए इसके अंदर की सारी सफाई हमने कर ली है। नाइफ से जो हमने कपड़ा डाला था वो भी इसके अंदर की गंदगी निकाल देगा, साफ कर देगा इस तरह से। या आप इसको स्क्रू ले लें, उसे भी डाल के साफ कर सकते हो। तो देखिए चलिए अभी देखिए पीछे इसमें शायद इसको नोजल बोलते हैं, इसमें थोड़ा सा छोटा सा छेद होता है, आप सुई ले लें या इस तरह से पिन ले लें, कुछ भी ले लें, हो उसके होल्स में थोड़ा सा डाल देना होता है, जिससे कि क्या होगा ना, इसके अंदर कचरा होगा वो सारा का सारा निकल जाएगा। तो अभी देखिए सारी चीज़ों को हम अच्छे से वॉश करेंगे इस तरह से। देखिए गाइस पूरी कोशिश करी है आप लोगों को ये हमने अच्छे से समझाने की, मगर अगर फिर भी आपको कुछ समझ में नहीं आता तो प्लीज़ कमेंट करके पूछ लीजिएगा। आप लोग पूछिएगा, हम फिर से वीडियो दिखा देंगे, और जो चीज़ आप नहीं कर पाएंगे या जो चीज़ आपको समस्या लगेगी वही चीज़ प्रॉपर दिखा देंगे, जिससे क्या होगा ना आपको समझ में आ जाएगा।
और जैसा कि शॉर्ट वीडियो में हमने कमेंट आप लोगों के लेने शुरू किए हैं, शॉर्ट वीडियो डालते हैं उसका फेस टू फेस आपको कमेंट के रिप्लाई करेंगे, तो प्लीज़ अगर कमेंट चाहते हैं आपका बताया जाए फेस टू फेस तो प्लीज़ आप कमेंट करिएगा। और बहुत हेल्पफुल ये वीडियो है, आपके बहुत सारे पैसे बचाने वाली है। तो ये देख सकते हैं इस तरह से हम डाल देंगे। तो ये देखिए सारी चीज़ें हम साफ कर लेंगे, कोई भी चीज़ इधर उधर नहीं होनी चाहिए। और ये देखिए कॉटन के कपड़े पर हम डाल देंगे और इस तरह से अच्छे से पोंछ लेंगे, जिससे कि पानी वगैरह इसमें नहीं रहना चाहिए। अच्छे से साफ कर लेंगे, सुखा लेंगे। ये देखिए, चलिए अब नेक्स्ट देख सकते हैं। ये देखिए स्प्रिंग इस तरह से डालेंगे और इसको इस तरह से डाल करके सेट करेंगे। देखिए ये देख सकते हैं ये जो कटा हुआ होल है इसके आगे ये जो दूसरे होल दिखते हैं ना, ये इस तरह से, ये देखिए इस तरह से होल होने चाहिए, क्योंकि आगे इसमें बोल्ट जाके फंसेगा। तो देखिए इस तरह से हमने डाल दिया है और ये देखिए इसको भी हम डाल देंगे और फिर गैस को लेंगे पलट। देखिए इसको बाद में भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। ये देखिए स्प्रिंग डाल दी हमने इसमें और अब ये लगा देंगे इसमें। ये देख सकते हैं, ये देखिए गाइस, बस इसको इस तरह से डालेंगे। बस सीधा उल्टा का ध्यान रखें, जिधर कट का है उधर होगा बंद होगा नॉब, उधर बंद हो जाएगी, और जिधर बराबर है स्लिम है उधर नॉब बंद नहीं होती, उधर ऑन होती है। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखें। ये देखिए इस तरह से। और अगर ध्यान नहीं भी रहता है तो अगर आप एक एक खोलते हैं तो दूसरे को देखते जाएं, उस तरह से सेट करते हैं। आप देखिए छोटा सा जो स्क्रू था इसको इसमें लगाएंगे और नाइफ की जरिए या नाइफ जो नुकीली चीज़ हो हल्की पतली जो वहां तक जा सके उससे आप इस तरह से डालकर जिस तरह से आपने ओपन किया था बस उसी तरह से आप इसे क्लोज कर देंगे। ये देख सकते हैं क्योंकि ये बहुत जरूरी होता है, इसी से हमारा नॉब जो है वो रुक जाता है। ये देखिए इस तरह से हम इसको घुमाते हुए कस देंगे अच्छे से। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लग रही होगा, और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा। और चलिए देख लेते हैं आगे का। तो ये देखिए हमने कस दिया है यहाँ पर अच्छे से कस गया है। और अब देखिए क्या करना है, अब ये मेन जो शुरुआत की बोल्ट वगैरह हैं इनको भी हम लगा करके कस देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो बस कुछ नहीं करना, सिंपल सा कस देना है और हमारी गैस रिपेयर हो चुकी है। अभी हम आपको जला कर दिखाएंगे गैस को। तो अब देखते हैं, चलिए देखते हैं कि हमने रिपेयर कर पाई है या नहीं गैस को। तो देखिए अगर हम कर सकते हैं, नॉर्मल हम भी हाउस वाइफ हैं, तो अगर हम कर सकते हैं तो आप लोग भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसको कस दिया है अच्छे से। अगर आपके पास इस तरह से स्पून हो तो आप स्पून से भी कस सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, कोई ज़रूरी नहीं है उसी से कसें। अब ये देखिए अब हम अपना बर्नर लगा देंगे सिंपल सा, एक साइड में इसे रख दिया और दूसरी साइड में हम बोल्ट लगा देंगे। ये देखिए, तो चलिए अब इसे हम जला कर देखते हैं। तो ये देखिए इसको पलट देते हैं, ये पलट दिया है। और ये देखिए बड़ा वाला तो वैसे भी अच्छा जल रहा था और आप छोटा वाला देख सकते हैं। ये देखिए बड़े वाले से छोटा वाला ज़्यादा अच्छा चल रहा है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, subscribe and share. Thank you.